शक्ति या उर्जा किसी भी उद्योग में मशीनों को चलाने के लिए विद्धुत शक्ती की आवशक्ता होती है ये शक्ती ताब बिजली, कोईले से, जल विद्धुत, बांधों से, पवन बिजली, सौर उर्जा, परमाणु उर्जा, आदी से प्राप्त होती है कोईला वजन में काफी भारी होता है, साथ ही कोईले से बनने वाले बिजली ग्रह के आसपास के शेत्र में कोईले से निकलने वाली राख, एश से काफी प्रदूशन होता है कोईले का विकल्प है डीजल लेकिन ये दोनों पर्यावरन की दृष्टी से प्रदूशन कारी है और जैसा कि आप जानते हैं कि ये प्रकृती में सीमित मात्रा में ही उपलब्द है और समय के साथ साथ इनके खत्म हो जाने का डर है इसलिए आजकल पर्यावरनी दृष्टी कोंड से उर्जा के वेकल्पिक स्त्रोध भी तलाशे जाने लगे हैं जैसे सौर उर्जा, पन बिजली, वायू उर्जा, कचरे से बिजली बनाना आदी इन में से सबसे किफायती बिजली, बांधों से बनने वाली जल विद्धुत उर्जा लेकिन बड़े बांधों से बहमूल्य वन और खेती हर जमीन डूब जाती है और कई गाउं उजड़ जाते हैं छोटे और मध्यम बांध और पहाड़ी ढलानों पर बने बिजली सयंत्र इसके उचित विकल्प हो सकते हैं जिन राजियों वा देश में विद्धुत सतत वसस्ति मिलती हैं वहां और द्योगी करण के संभावनाय बढ़ जाती हैं यहां सतत का तादपरे किसी भी कार खाने में मशीन चलाने के लिए विद्धुत 24 गंटे निर्बाद रूप से मिलते रहने से हैं बाजार किसी भी वस्तु के उत्पादन के बाद उसकी बाजार में खपत होती हैं अता सभी उत्पादों को बाजार तक ले जाना होता है साथ ही लगातार बदलते हुए बाजार के स्वरूप भी उद्योग को इस्थापित करने में महत्पूर्ण भूमिका निभाते हैं बाजार से तादपरे किवल परिवहन खर्च कम करने से नहीं है बलकि बाजार में नै नै उत्पादों की खपत के साथ साथ लोगों का उत्पादों के प्रती रुजान बनाये रखने के लिए वस्तों का आकर्षरक होना एवं गुणवत्ता महत्पूर्ण हो गई है साथ ही मानक बाजार के भी जरूरत होती है जिससे दुनिया भर में ज्यादा से ज्यादा लोग एक तरह के उत्पाद की मांग करें अर्थात लोगों की सोच, रूची वह खपत में समरूपता हो पिछले 25 वर्षों के दोरान मोबाइल के उधारन से उसे समझा जा सकता है कि शुरुवाती दोर में 1990 से 99 में बहुत ये कम कमपनिया मोबाइल बनाती थी तथा मोबाइल भी कम लोगों के पास होता था क्योंकि लोगों की पहुँच कम थी आज बहुतेरी कमपनिया मोबाइल बनाती है बाजारों के प्रतिसपर्धा में अपने आपको बनाये रखने के लिए कमपनिया अपने नए फीचर के साथ अलग-अलग आकार डिजाइन सस्ते मूले पर मोबाइल बाजार में लाती है जिसे वे ग्राहकों का आकरशन अपनी ओर कर सके तथा बाजार में अपने को पुना स्थापित कर सके उद्योगों में काम करने के लिए कुशल और प्रसिक्षित मजदूरों की अवशक्ता होती है साथ ही कुछ कुशल मैनेजर, वेज्ञानिक, कम्प्यूटर प्रोग्रामर आदे की जरूरत होती है और द्योगे करन के यह भी जरूरत है कि कुछ लोग लीक से हट कर सोचे नई-नी चीजों की खोच करें, समस्याओं के नए हल खोचते रहें अर्थात लोग स्रिजनशील और भीर से हट कर सोचने वाले बने विकारशील देशों में मजदूरों की समस्या बहुत भिन रूप में है सगन जनसंख्या वाले देशों में बेकारी की समस्या गंभीर है अतावे सस्ते में काम करने के लिए तयार हो जाते हैं लेकिन उनमें कुशलता की कमी होती है, वे अधिकानशिता असिक्षित होते हैं और आधुनिक उद्योगों की जरूरतों को पूरा करने में सक्षम नहीं होते हैं। देश के कई कारिगरों को कुशलता हासिल करने के लिए विदेशों में ट्रेनिंग के लिए भेजना पड़ता है। पूंजी और द्योगी करन के लिए सबसे महत्वपूर्ण जरूरत है पूंजी की। पूंजी उपलब्द कराने के लिए कई संस्थाओं का स्थापित होना आवश्यक है। जिसे शेयर बजार, बैंक और भीमा कमपनियां। इनके होने से किसी भी उद्योग पती को कार खाने लगाने के लिए जरूरी पूंजी उपलब्द होती है। लोग अपना धन खाली और अनुपयोगी न रखें और उसे लाप कमाने के लिए निवेश करें। इसके लिए बैंक जैसी संस्थाओं जरूरी है। उद्योगों में व्यक्तिगत पूंजी केवल वैपारिक तथा लाप के द्रिश्टी से लगाई जाती है। और इस प्रकार के पूंजी में उनी स्थानों पर उद्योग स्थापित होते हैं जहां लाप की संभावना लगभग निश्टी थो। जैसे मुंबई के कपड़ा उद्योगों में व्यक्तिगत पूंजी का आकर्शन इसी द्रिश्टिकोंड से हुआ था। विदेशी व्यक्तिगत पूंजी भी इसी लक्षी से उद्योगों में लगाई जाती है। विक्सित देशों के पास आधुनिक प्रवध्योगी की हुनी के कारण वहां अधिक समभा हुआ है जबकि विकार्शियल देशों में प्रवध्योगी के कम विकास से उद्योगों का कम विकास हुआ है। इसके लिए नए-ने अनुसंधान नई तकनीकी का विकास आवश्यक है जिसे ज़्यादा उत्पादन हो सके जरा सोचे कि उच्च गुणवत्ता के लोग एसक से तो उच्च गुणवत्ता युक्त लोहा इस्पात का निर्माण किया जा सकता है लेकिन कम गुणवत्ता वाले लौ एसक से उच्च गुणवत्ता के लौ इस्पात का उत्पादन किस प्रकार संभो होगा यह नए अनुसंधान के द्वारा ही संभो हो सकता है नई नई स्वचालित मशीनों के उप्योग से सर्वाधिक वगुणवत्ता व्योक्त उत्पादन हेतु प्रद्योगी के विकास वह उसकी संभाणाओं को तलाशना महत्वपूर हो गया है दुनिया के अन्य देशों के बारे में सूचना के माध्यम से पता करना और द्योगी करन में मददगार साबित होता है आज कमपनियों में कई प्रतिसपर्धा है इसलिए यह जरूरी हो जाता है कि अत्यधिक वह गुणवत्ता योगत उत्पादन के लिए आधुनिक वह नई तकनीक का उप्योग करें इसके लिए कई कमपनिया नई तकनीक वाली कमपनियों के साथ मिलकर उत्पादन का काम करती है उदाहरन के लिए भारत की हीरो कमपनी ने जापान की कमपनी होंडा के साथ मिलकर हीरो होंडा मोटर साइकल का उत्पादन शुरू किया